In this module we will discuss different types of collection methods. First of all, we will discuss beating sheet method. इस मेथड के ज़रिए हम ट्रीज या ट्रीज की जो ब्रांचेस हैं उस पर जो इंसेक्ट्स मौजूद होते हैं उनको कलेक्ट कर सकते हैं। इसको बीटिंग शीट मेथड क्यों कहते हैं? इसमें हम एक वाइट शीट जो है वो जिस दरख्त से हमने कलेक्शन करनी हो उसके नीचे बिछाते हैं, या फिर कोई भी वाइट चादर या ऐसे कलर की चादर जिसके ऊपर इंसेक्ट्स आसानी से नज़र आए। आमतौर पर कोई भी दो पर्सन जो है एक शीट जो है उसको नीचे लेके खड़े हो जाते हैं, फिर एक स्टिक की मदद से ब्रांचेस को बीट किया जाता है या फिर जो है ब्रांचेस को हिलाया जाता है। उससे क्या होता है, जितने भी इंसेक्ट्स उस ट्री ब्रांचेस के ऊपर मौजूद होते हैं वो इस वाइट शीट के ऊपर गिर जाते हैं और बाद में इस शीट के ऊपर जो इंसेक्ट्स मौजूद होते हैं उनको बआसानी हम कलेक्ट करके मुख्तलिफ ग्लास वाइल्स के अंदर जो है महफूज कर सकते हैं या कोई भी जार जो हमारे पास मौजूद है वहाँ पे हम उनको कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये बीटिंग शीट मेथड जो है ये एंटोमोलॉजिस्ट बहुत कॉमनली यूज़ करते हैं इंसेक्ट्स की कलेक्शन के लिए। हम स्पाइडर्स की कलेक्शन के लिए भी इस मेथड को रूटीनली यूज़ करते हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट जो मेथड है ट्रॉलिंग मेथड। ट्रॉलिंग मेथड जो है इसके अंदर हम क्या करते हैं, हम जो फिशिंग नेट है उसको एक बोट के पीछे बांधते हैं और हम उसको ट्रॉल करते हैं, पानी के अंदर से गुजारते हैं। अब इस मेथड के अंदर जिस बोट का इस्तेमाल किया जाता है उसको हम आमतौर पर ट्रॉलर्स या ड्रैगर्स कहते हैं। आमतौर पर इस मेथड के अंदर जो फिशिंग लाइन जो है, जो कि बेटेड फिशिंग लाइन है, उनका इस्तेमाल किया जाता है और जब मुख्तलिफ़ किस्म के सर्वेस किए जाते हैं तो या साइंटिफिक सैम्पलिंग की जाती है तो उस दौरान इस मेथड को इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरीके से जो नेक्स्ट मेथड है डिपर मेथड। डिपर मेथड जो है ये भी एक कॉमन मेथड है, ख़ास तौर पर किसी भी जगह से अगर हमने लार्वल डेंसिटी जो है उसको एस्टिमेट करना है। इसके अंदर हमारे पास एक ख़ास किस्म का बना हुआ, एक ख़ास मटेरियल का बना हुआ डिपर होता है। इसको हम जिस जगह से हमने लार्वल डेंसिटी जो है या इंसेक्ट डेंसिटी उसको एस्टिमेट करना है, वहाँ हम इसको डिप करते हैं और आमतौर पर तीन से पाँच दफ़ा हम इसको डिप करते हैं। यानी पहली दफ़ा डिप किया, उसके बाद जो है जितने भी उसके अंदर लार्वी या इंसेक्ट्स हैं उनको काउंट किया या उनको सेपरेट कर लिया, बाद में उसको काउंट किया, इसी तरीके से दूसरी दफ़ा, तीसरी दफ़ा, तो three to three to five time उसको रिपीट किया जाता है। तो ये जो मेथड है ये लार्वी की एस्टिमेशन के लिए बहुत कॉमनली यूज़ किया जाता है। अगर हम मॉस्किटोज़ के हवाले से बात करें तो मॉस्किटो के जो लार्वी हैं उसकी जो लार्वल डेंसिटी है उसको एस्टिमेट करने के लिए भी ये जो मेथड है इसको यूज़ किया जाता है।